नमस्कार, किस्सा यूपी का देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ दिव्या सिंह। Uttar Pradesh के CM Yogi आदित्यनाथ ने आज Ayodhya का दौरा किया। कल PM Modi Ayodhya आने वाले हैं। इस दौरान प्रधानमंत्री पंद्रह हजार करोड़ रुपए की विभिन्न परियोजनाओं का उद्घाटन भी करेंगे। वहीं PM Modi के आने से पहले CM Yogi ने सभी तैयारियों की समीक्षा की। इस दौरान वहां मौजूद अधिकारियों को कई निर्देश भी दिए गए। इससे पहले योगी सरकार ने बड़ा ऐलान किया कि रामनगरी Ayodhya में चौरासी कोसी परिक्रमा क्षेत्र में शराब की बिक्री पर पूर्ण प्रतिबंध रहेगा। वहीं दूसरी तरफ प्राण प्रतिष्ठा समारोह में जाने के सवाल पर अखिलेश यादव ने कहा कि भगवान का जब बुलावा आता है तभी दर्शन होते हैं। इसी मुद्दे पर चर्चा करने के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं कैपिटल टीवी के executive editor Rajiv ji. Sir, स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
PM Modi के आगमन से पहले भव्य तैयारी हो रही है और खुद जायजा ले रहे हैं CM Yogi.
देखिए, ये तो जायजा लेना ही था, पहले जायजा लेना था, लेकिन लेट हो गया, मौसम ने साथ नहीं दिया। फिर भी सबसे बड़ा सवाल यही उठता है कि ये जो विपक्षी पार्टियां भगवान श्री राम के इस मंदिर के खिलाफ बैठी हुई है, जो बार-बार सवाल उठा रही थी, जैसे congress के एक नेता हैं सैम पित्रोदा, उन्होंने क्या सवाल उठाया कि Ram mandir कोई मुद्दा नहीं है, Ram mandir की बात इतनी नहीं होनी चाहिए, होनी क्या चाहिए, बेरोजगारी की बात होनी चाहिए, रोजगार देने की बात होनी चाहिए, इन मुद्दों पर चर्चा हो कि महंगाई कितनी बढ़ गई है।
जी। हम्म।
अगर इन मुद्दों पर चर्चा की ही बात करें तो ये लोग सामने में आकर क्यों नहीं देखते हैं, या टीवी पर डिबेट में इनसे सवाल पूछा जाना चाहिए, ये पंद्रह हजार करोड़ रुपए की परियोजनाएं, क्या ये रोजगार सृजन नहीं हो रहा है?
जी। जी।
क्या भगवान श्री राम के इस Ayodhya नगरी में जो इतने लोग काम कर रहे हैं उनको रोजगार नहीं मिल रहा? उनके आसपास के क्षेत्रों में इतने ट्रेन चलाई जा रही है, जो बाहर के पर्यटक आए रहे हैं उन पर्यटकों से रोजगार सृजन नहीं हो रहा।
जी।
ये जो रिलीजियस टूरिज्म है ये पूरी दुनिया में माना जाता है रिलीजियस टूरिज्म को, और दुनिया के कई देश ऐसे हैं जिसके अर्थव्यवस्था का स्रोत ही जो है वो टूरिज्म है।
हम्म। हम्म।
और हिंदुस्तान के अंदर भी अगर देखा जाए, जम्मू कश्मीर में कश्मीर की घाटी का क्षेत्र ये इतना पिछड़ कैसे गया पाकिस्तानी आतंकवाद के कारण? क्योंकि वहां पर टूरिज्म प्रभावित हुआ। जैसे ही आतंकवादी गतिविधियां वहां बढ़ी, पाकिस्तान ने कश्मीर को जो जन्नत कहा जाता था जहन्नुम बना दिया।
हम्म।
जो वहां पर आतंकवादी भेजे, लोगों के मन में डर पैदा हुआ और उसका एजेंडा भी यही था। और वो जन्नत कहे जाने वाले कश्मीर की स्थिति ये हो गई कि लोग जाने के लिए सोचते थे कि अगर जाएंगे तो उस दौरान क्या हो जाएगा, अगर कोई घटना घट गई, बम विस्फोट हो गया, कोई आतंकवादी किधर किधर से भी आके बम फोड़ दिया, तो फिर वो रिस्क नहीं लेना चाहेगा।
हम्म। घट गई जी।
क्या हो गया, स्थिति क्या है, जो घाटी के मुसलमान आज रो रहे हैं या आज एक गुहार लगाते हैं, और विपक्षी पार्टी के नेताओं को देखिए, और जहां कश्मीर की बात है वहां ये जो उमर अब्दुल्ला, फारूक अब्दुल्ला या महबूबा मुफ्ती, ये लोग चिल्ला चिल्ला कर कहती है कि कश्मीर में रोजगार की संभावनाएं बढ़ाना चाहिए, यहां बेरोजगारी ज्यादा है, युवाओं को रोजगार दिया जाए। तुम लोगों ने ही तो रोजगार छीने इसके, जो आतंकवाद को बढ़ावा देते रहा ये अब्दुल्ला और मुफ्ती फैमिली, वहां से हिंदुओं को भगाया, उसी का नतीजा है, उसी के एक तरह से सनातन का साप है कि वहां पर घाटी के क्षेत्र के जो मुस्लिम बचे हुए हैं उन लोगों की जिंदगी भी जहन्नुम जैसी हो गई है।
जी। हम्म।
वो छटपटा रहे हैं रोजगार के लिए। भारत सरकार की ये तो कृपा दृष्टि है कि उन लोगों को रोजगार मिल रहा है। 2019 के बाद स्थितियां बदली है, लेकिन यहां रोजगार की बात हो रही है। ये लोग जो बार बार सवाल उठाते हैं महंगाई बेरोजगारी की, पहली बात तो यही है कि महंगाई बेरोजगारी की बात ही इसलिए उठाते हैं क्योंकि इन लोगों को भगवान श्री राम से चिढ़ है, इन लोगों को सनातन से चिढ़ है।
हम्म।
ये पैतरोदा हो या फिर अखिलेश यादव जैसे नेता हो, स्वामी प्रसाद मौर्य हो, राहुल गांधी, sonia gandhi जैसे नेता हो, कोई भी हो, ये जो सारे के सारे विपक्षी पार्टी के नेता हैं, इन लोगों को लगता है कि जैसे ही सनातन की बात होगी भारतीय जनता पार्टी को फायदा होगा।
हम्म।
लेकिन बड़ी बात तो यह है कि आखिरकार तुम लोगों ने वो स्थितियां पैदा की, सिचुएशन क्रिएट किया कि आज जहां भगवान राम की बात होती है, जहां हिंदुत्व की बात होती है, जहां सनातन संस्कृति की बात होती है, वहां पर भारतीय जनता पार्टी को फायदा होता है, राजनीतिक रूप से फायदा।
हम्म।
कैसे ऐसी स्थितियां बन, बन गई कि भारतीय जनता पार्टी उसका बस सबस्टिट्यूट बन गया। सनातन भारतीय जनता पार्टी, हिंदुत्व भारतीय जनता पार्टी, भगवान श्री राम की बात करें भारतीय जनता पार्टी को फायदा। आखिरकार ये स्थितियां पैदा किसने की?
जी।
शासन तो भारतीय जनता पार्टी की नहीं थी 1947 से अब तक, बीच में सरकारें चली, लेकिन सबसे ज्यादा शासन तो congress ने किया।
हम्म।
स्टेट लेवल पर भी देखें तो भारतीय जनता पार्टी Uttar Pradesh में कुछ समय तक सरकार में रही थी, ज्यादातर तो congress की सरकारें रही, फिर समाजवादी पार्टी या बहुजन समाज पार्टी की सरकार रही। फिर भी तुमने क्या ऐसी स्थितियां पैदा कर दी जिसके कारण आज भारतीय जनता पार्टी का पर्याय बताया जाता है कि हिंदुत्व की बात या सनातन की सुरक्षा या भगवान को सही तरीके से पेश करने की बात है, हिंदुत्व को दुनिया भर में एक ग्लैमराइज करने की बात है, तो भारतीय जनता पार्टी कर सकती है, यहाँ के हिंदुओं को लगता है।
हम्म। हम्म। जी।
और सनातन हिंदुत्व है जो हमारी पहचान है।
हम्म।
व्यक्ति को सबसे प्रिय जो होता है वो उनकी पहचान होती है, क्योंकि पहचान नहीं तो कुछ भी नहीं।
हम्म।
आप कुछ भी कर लो, कितना भी पैसा कमा लो, कितनी भी सुविधाएं रख लो, अगर आपकी पहचान नहीं है तो वो सारा व्यर्थ है।
जी।
उसी तरीके से हमारे देश की बात है, पूरी दुनिया में सारे जो धर्म के हैं, चाहे इस्लामिक कंट्रीज हो, इस्लाम की चर्चा हो या क्रिश्चियनिटी की चर्चा हो, हर जगह कहीं न कहीं इस बात के लिए तो लोग उसको पहचानते हैं।
हम्म।
रोम की बात होगी, पोप की बात होगी तो ईसाइयत की बात होगी, मक्का की बात होगी, मक्का मदीना की चर्चा होगी, इस्लाम की चर्चा होगी।
हम्म। जी।
हमारे लिए तुम लोगों ने क्या छोड़ा? एक भगवान श्री राम के जन्म स्थान Ayodhya, वहां तुमने विवाद पैदा कर दिया।
हम्म।
सत्तर सालों से विवादित बना के उसको रखे, वहां पर एक भव्य मंदिर बनाने की जो जरूरत थी, जिसे 1947 के बाद ही बना देना चाहिए, जैसे सोमनाथ मंदिर को रिकंस्ट्रक्ट किया गया था, फिर से बनाया गया था, वल्लभ भाई पटेल ने उसकी शुरुआत करवाई थी।
जी।
जवाहरलाल नेहरू इस बात के विरोधी थे कि राजेंद्र प्रसाद जो तत्कालीन राष्ट्रपति थे, वो सोमनाथ मंदिर के उद्घाटन में कैसे जा सकते हैं, ये तो सेकुलर देश है।
हम्म।
तो सेकुलर देश के राष्ट्रपति प्रधानमंत्री को अपनी व्यक्तिगत भावना जाहिर करने का अधिकार नहीं है।
हम्म।
यही इन लोगों का सेकुलरिज्म था। आप जब मस्जिद में जाते हो तो उस समय आपके सेकुलरिज्म प्रभावित नहीं होती है, लेकिन मंदिर चले जाओ तो इनका सेकुलरिज्म प्रभावित हो जाती है।
हम्म। हम्म।
आज उसी के भुक्तभोगी है।
जी, अखिलेश यादव का बयान सामने आया, वो कह रहे हैं कि जब बुलावा आता है तभी दर्शन होता है।
हाँ, तो अखिलेश यादव ये बात क्यों कह रहे हैं?
हम्म।
आखिरकार अखिलेश यादव को इस बात के कहने की जरूरत क्यों महसूस हुई?
हम्म।
क्योंकि अभी तो सवाल चल रहा था कि वो न्योता आएगा नहीं आएगा, एक्सेप्ट करेंगे नहीं करेंगे। हर दिन कुछ न कुछ लोग इस बात के लिए बयान दे रहे हैं कि अखिलेश यादव को Ayodhya में प्रवेश पर प्रतिबंध लगा देना चाहिए, भगवान राम के मंदिर में इनको प्रवेश वर्जित लिख देना चाहिए समाजवादी पार्टी के इस नेता को।
हम्म। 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 हम्म।
अभी पश्चिम बंगाल की कुछ लोगों ने लेटर लिखा और उन लोगों ने कहा कि भाई अखिलेश यादव को तो वहां जाने नहीं देना चाहिए, उसको न्योता मत भेजो, क्योंकि उनके परिवार के लोग Ayodhya में शहीद हुए थे जब इनके पिता मुलायम सिंह यादव ने गोलियां चलवाई थी।
हम्म। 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 जी।
तो अब वो लोग जिन लोगों ने संघर्ष किया है, जिनके परिवार के लोग वहां पर जाकर शहीद हो गए भगवान श्री राम के मंदिर बनवाने के लिए, वो लोग क्यों चाहेंगे क्यों नहीं मांग करेंगे कि अखिलेश यादव को वहां नहीं जाना चाहिए। अब अखिलेश यादव की बात सुनिए और डिंपल यादव की बात सुनिए। डिंपल यादव ने कभी भी इस मुद्दे पर यह नहीं कहा, स्वामी प्रसाद मौर्य का विरोध किया और साथ ये कहा कि भगवान श्री राम का मंदिर हम लोगों के आस्था का प्रतीक है, हम तो इनविटेशन मिलेगा जाएंगे। अखिलेश यादव को यही बोलना चाहिए, इनविटेशन मिलेगा जाएंगे, नहीं मिलेगा हमारी सरकार नहीं है, इनविटेशन नहीं मिलेगा तो हम नहीं जाएंगे।
हम्म।
Ram mandir ट्रस्ट के लोग अगर चाहेंगे हमें बुलाना तो हम जाएंगे, लेकिन भगवान की इच्छा होगी तो उनके दर्शन को जाएंगे। तो भगवान राम की इच्छा अखिलेश यादव के लिए जागृत तो नहीं हो सकती, क्योंकि ईश्वर का जो कहा जाता है कि आशीर्वाद इन लोगों के साथ नहीं है।
हम्म।
भगवान का आशीर्वाद अगर रहता तो अखिलेश यादव दर दर की ठोकरें खाने को मजबूर नहीं होते।
हम्म।
इनको बता दिया गया है कि अब आपका समय नहीं है, क्योंकि तुमने जो पाप किए हैं उसकी सजा यही है कि अब तुम्हें ठोकरें खाने के लिए मजबूर होना पड़े। अभी तुम्हारे अस्तित्व की लड़ाई है पार्टी की।
हम्म।
ये जो कूद रहे हैं, उछल रहे हैं, बता रहे हैं अस्सी सीटें हैं लोकसभा की, हम लोग सब मिलजुल कर अस्सी सीटें को जीत लेंगे भारतीय जनता पार्टी से। क्या करेंगे? मायावती को अपने साथ लाएंगे। मायावती तो पिछले चुनाव के बाद से ही चुनाव का परिणाम आया और अखिलेश यादव को गालियां देके बाहर निकल गई कि इसके साथ नहीं, किसी तरीके से गलतफहमी के शिकार हो गए थे, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी के बढ़ते कद के कारण इन सबको लग रहा था कि अब हमारा अस्तित्व खत्म हो जाएगा।
हम्म। हम्म।
ये जो 2017 में विधानसभा चुनाव हुआ उसके बाद इन लोगों की स्थिति खराब हो गई, लगा अब नहीं, अब हम लोगों को बचने नहीं देगा, Uttar Pradesh से बाहर जाना पड़ेगा। ये एकजुट हो गए। जैसे 2014 के बाद जब भारतीय जनता पार्टी से अलग हुए थे नीतीश कुमार, तो बिहार में ऐसा ही हुआ था, हार गए। फिर लालू और नीतीश जैसा व्यक्ति जो दोनों एक दूसरे को गाली दे दे के राजनीति किया था, एक मंच पर आ गया, लगा कि हम दोनों का अस्तित्व खतरे में है। ये लोग वैसे ही राजनीति करने वाले हैं, इसलिए अखिलेश यादव वहां पर जाएं भी तो खतरा है। जो बात कह रहे हैं कि अखिलेश यादव कि अब भारतीय जनता पार्टी की सरकार में कहीं समीक्षा बैठक या किसी जगह पर जाओ तो अपनी सुरक्षा का पुख्ता इंतजाम कर लो, लेकिन कितना इंतजाम करोगे?
हम्म।
वहां राम भक्तों की भीड़ है, हो सकता है दिमाग फिर जाए, ये जूतों से स्वागत हो जाए। तो इसलिए अखिलेश यादव को तो इससे दूर ही रहना चाहिए। भगवान की इच्छा नहीं है, उस इच्छा को स्वीकार करें और घर में बैठकर टीवी पर कार्यक्रम देखें, बाहर निकलने से भी डरें, क्योंकि ये जो माहौल है अभी का, उसमें जो सालों साल के गुब्बार थे राम भक्तों का, सनातन के फिर से पुनर्प्रतिष्ठित करने की बात है, उस माहौल में इन सनातन विरोधियों को बाहर नहीं निकलना चाहिए, जूता चप्पल किसी भी वक्त चल सकता है। तो अखिलेश यादव ने एक सम्मानजनक दूरी बनाने की कोशिश की है, वो कोशिश जारी रखे और अब कल से जो माहौल तैयार होगा वो अगले 2024 तक रुकने वाला नहीं है। इन लोगों का बोरिया बिस्तर साफ होना है।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद सर तमाम जानकारी के लिए।
धन्यवाद।
तो PM Modi के Ayodhya पहुंचने से पहले पूरी नगरी को सजाया जा रहा है और लोगों में भी एक अलग ही उत्साह देखने को मिल रहा है। वहीं खुद CM Yogi तमाम व्यवस्थाओं का जायजा ले रहे हैं ताकि किसी भी प्रकार की कोई कमी ना रहे। किस्सा यूपी का में फिलहाल के लिए इतना ही। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, साथ ही हमें कमेंट करके जरूर बताइए कि आपको हमारी खबर कैसी लगी।